हेलो एंड welcome दोस्तों, मेरा नाम है पारस सिंह एंड आप देख रहे हैं Paras Official यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो आप सभी के डिमांड पे बना रहा हूं मैं। काफ़ी सारे बंदों को प्रॉब्लम आ रही है pubg के अंदर एंड pubg KR के अंदर, दोनों pubg के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है। Login problem, downloading problem, resources pack download नहीं हो रहे हैं, मैप डाउनलोड नहीं हो रहे हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम नहीं आ रही तो अगले अपडेट में आ सकती है ये प्रॉब्लम आपको, ठीक है। जो अपडेट एक या दो वीक के अंदर आने वाला है 1.3 का, जिसमें आपको एनिवर्सरी 3 देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना ताकि आपको अगर ये प्रॉब्लम आती है तो आपको पहले से सोल्यूशन पता हो, ठीक है। सबसे पहले मैं प्रॉब्लम बता देता हूँ कौन सी प्रॉब्लम बंदों को आ रही है। मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखे हैं, देख सकते हैं यहाँ पर रीस्टार्ट योर डिवाइस बार बार बोलेगा, restart your device, restart your device, या फिर आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है रीस्टार्ट योर डिवाइस वाली तो आ रही है। एंड एक ये वाली प्रॉब्लम है, इसमें देखो एरर 1 लिखा है, इसमें देखो एरर कोड लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं बंदों को, मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखे थे क्योंकि मुझे भी प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है। तो ये अभी मैं अपने आईपैड पे हूँ, ठीक है। मैं एंड्रॉयड स्क्रीन पे चलता हूँ क्योंकि ज़्यादातर बंदों के पास एंड्रॉयड मोबाइल है, तो मैं एंड्रॉयड में समझाता हूँ आपको डाउनलोडिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें। काफ़ी बंदों का माइक ग्लिच हो रहा है तो माइक का क्या सीन है वो भी आपको मैं बताऊंगा। मैप डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, Login Problem हो रही है, तो सभी के सोल्यूशन आज के इस वीडियो में है। तो छोटी सी वीडियो बनाऊंगा, फटाफट से इस वीडियो को कंप्लीट करते हैं एंड आपकी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका हूँ एंड मैंने कोई भी वीपीएन नहीं लगा रखा, देख सकते हैं वीपीएन अभी मेरा बंद है। वीपीएन चालू होता तो ऊपर वीपीएन लिखा होता, ठीक है। तो अब फटाफट से pubg को ऑन करते हैं एंड देखते हैं आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे किया जा सकता है। तो यहाँ पर मैं pubg ओपन करता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी pubg लॉगिन हो चुकी है। मैं स्लाइड करके आपको दिखा देता हूँ, कोई भी वीपीएन नहीं लगा हुआ अभी भी। एंड मेरे को सारे के सारे इवेंट शो हो रहे हैं, जबकि मैं इंडिया से हूँ। इंडिया वालों को इवेंट शो नहीं होते, जैसा कि आप सभी को पता होगा। इसकी भी एक ट्रिक है कैसे आपको इवेंट शो होंगे सारे के सारे, वो भी आपको मैं बताऊँगा। सबसे पहली प्रॉब्लम की बात करते हैं, Login Problem. जैसे कि यहाँ पर मैं लॉग आउट कर देता हूँ, ठीक है। मैंने लॉग आउट किया, ठीक है। लॉग आउट करने के बाद अब मुझे लॉगिन करना है, तो मैं यहाँ पर ट्विटर के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं ट्विटर के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर मुझे लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है। मैं लॉगिन करता हूँ, यहाँ पर लॉगिन नहीं होगा, फेल लॉगिन लिखा आ गया। मैं दोबारा से लॉगिन करता हूँ, ठीक है, देखते हैं लॉगिन होता है या नहीं। तो यहाँ पर मैंने फिर से ट्राई किया, यहाँ पर देखो नेटवर्क एरर प्रॉब्लम आ गया मेरे को, ठीक है। अब यहाँ पर मैं ओके करता हूँ, मेरा लॉगिन होगा ही नहीं। मैं जितनी भी ट्राई कर लूँ मेरा लॉगिन नहीं होगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, दोबारा से pubg को बंद करना है एंड मोबाइल स्क्रीन पे चलना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका हूँ। फटाफट से आपको मैं बताता हूँ Login Problem को सॉल्व कैसे करना है। उसके लिए आपको एक वीपीएन की जरूरत होगी, कोई भी वीपीएन डाउनलोड कर सकते हैं। एक मिनट के लिए वीपीएन की जरूरत है, उसके बाद आप वीपीएन को डिलीट कर सकते हैं। आप चाहें तो, अगर रखना चाहते हो तो रख सकते हैं, आगे आपको प्रॉब्लम आएगी तो फिर से यूज़ करने के लिए, है ना। तो यहाँ पर मेरे पास यूएफओ वीपीएन है, नोड वीपीएन है, सोलो वीपीएन, आप कोई भी फ्री वीपीएन डाउनलोड कर सकते हैं। नोड वीपीएन का मेरे पास प्रीमियम अकाउंट है तो मैं नोड वीपीएन यूज़ करूँगा।
तो यहाँ पर आपको सिंगापुर का सर्वर कनेक्ट कर लेना है। आप कोई भी सर्वर कनेक्ट कर सकते हैं। सिंगापुर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सिंगापुर फास्ट बहुत है, ठीक है। और ये आपको सब जगह अवेलेबल मिलेगा, चाहे वो सोलो वीपीएन है, चाहे वो आपका यूएफओ वीपीएन है, चाहे कोई और वीपीएन है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर वीपीएन कनेक्ट कर लिया। ऊपर देखो वीपीएन कनेक्ट का एक चाबी का निशान आ गया ना, तो इसको बोलते हैं वीपीएन कनेक्ट हो गया हमारा, ठीक है। अब मैं pubg को दोबारा से ओपन करता हूँ एंड लॉगिन करने की ट्राई करता हूँ। तो काफ़ी बंदों को ये प्रॉब्लम आती है कि वो लोडिंग स्क्रीन पे ही अटक जाते हैं, लॉगिन वाला पेज ही नहीं आता। तो उस टाइम पे भी आप वीपीएन लगा के आ सकते हैं, आपको पेज आ जाएगा लॉगिन वाला, ठीक है। तो अब लॉगिन पेज आ चुका है। यहाँ पर मैं ट्विटर के ऑप्शन पर दोबारा क्लिक करता हूँ क्योंकि मैं ट्विटर से लॉगिन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने ट्विटर के ऑप्शन पर क्लिक किया एंड यहाँ पर लोडिंग हो रही है, देख सकते हैं। मैं वेट कर लेता हूँ थोड़ा सा। वेट करने के बाद यहाँ पर शायद सेकंड पेज आएगा या फिर सीधा लॉगिन ही हो गई, ठीक है। कोई पेज नहीं आया यहाँ पर, सीधा लॉगिन हो गई, देख सकते हैं Login Problem सॉल्व हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी बात दूसरी बात आती है कि आपका डाउनलोडिंग प्रॉब्लम। जैसे कि अभी देखो कोई भी मैप मेरा डाउनलोड नहीं हो रहा, ठीक है। अभी मैं डाउनलोड पे लगाऊंगा तो स्पीड देखना, ऊपर स्पीड आ जाता है ना, देखो डाउनलोड पे ऑटोमेटिक लग गया। तो यहाँ पर मैं काफ़ी सारी चीज़ें अपडेट कर लेता हूँ, डाउनलोडिंग पे लगा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप मेरी स्पीड देखो नौ सौ, एट फिफ्टी फाइव, सात सौ, ठीक है। अभी और स्पीड बढ़ेगी, अभी कम आ रही है, ये देखो चौबीस सौ, पैंतालीस सौ, देख सकते हैं स्पीड कितनी अच्छी आ रही है। अब मैं वीपीएन बंद करके आता हूँ, उसके बाद ट्राई करते हैं डाउनलोड करने का और देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, स्लाइड करके दिखाता हूँ, चाबी का ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, तो इसका मतलब है कि वीपीएन अभी कनेक्ट है। तो मैं फटाफट से वीपीएन बंद करके आता हूँ, फिर डाउनलोड करते हैं। अभी तो स्पीड आपने देख ली, चार हज़ार पाँच हज़ार तक स्पीड आ रही है के बी पी एस की। तो अभी हम वीपीएन बंद करते हैं फटाफट से। तो जैसा कि आपको मैंने बोला था वीपीएन बंद करके आते, तो मैं वीपीएन बंद करके आ चुका हूँ, देख सकते हैं चाबी का निशान हट गया है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ डाउनलोडिंग स्पीड कितनी आ रही है। देखो अठारह के बी पी एस, पाँच के बी पी एस, जबकि वीपीएन लगाने के बाद अच्छी आ रही है, वीपीएन बंद करने के बाद कम हो जा रही है। मतलब छः सात के बी पी एस, दस के बी पी एस भी स्पीड आपको मिलेगी या बीस तीस के बी पी एस भी आपको स्पीड मिलेगी, तो आप सदियां बीत जाएंगी, आपका कोई भी मैप नहीं डाउनलोड होगा, क्योंकि दो से तीन जी बी की सारी चीज़ें होती हैं, आप सभी को पता है। pubg के अंदर जो मैप्स वगैरह होते हैं, टीडीएम वगैरह या फिर रिसोर्सेज पैक पूरा का पूरा अगर हम डाउनलोड करना चाहें तो दो से तीन जी बी का होता है ना। तो अगर 10-20 के बी पी एस की स्पीड आएगी तो कैसे डाउनलोड होगा, देख सकते हैं मैक्सिमम 100 के बी पी एस तक गई क्योंकि मेरा वाईफाई है और अच्छा चल रहा है वाईफाई, जबकि वीपीएन लगाने के बाद 5000 तक जा रही है, ठीक है। तो डाउनलोडिंग प्रॉब्लम आपकी वीपीएन लगा के सॉल्व हो जाएगी। सिंगापुर के वीपीएन से ही आप करना डाउनलोड, स्पीड अच्छी आएगी एंड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब काफ़ी सारे बंदों को ये प्रॉब्लम आ रही है, उनको इवेंट ही नहीं शो हो रहे। देख सकते हैं मैं इवेंट स्लाइड कर रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं रिकमेंडेड पे जाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे के सारे इवेंट मेरे को शो होंगे। अभी यहाँ पर इनकी फ़ोटो नहीं शो हो रही, क्यों नहीं शो हो रही, क्योंकि मैंने इनको डाउनलोड नहीं कर रखा फ़ोटोज़ को। तो आप इवेंट बाहर देखोगे तो यहाँ पर आपको सारी की सारी फ़ोटोज़ दिखेंगी। अब ये फ़ोटोज़ मुझे कैसे दिख रही हैं, सबसे पहले आपको pubg को बंद करना है, फिर से वीपीएन की ज़रूरत पड़ेगी इसके लिए। वीपीएन लगाने के बाद करना क्या है, आपको सारे इवेंट शो हो जाएँ ताकि वो आपको मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर, वीपीएन लगाते हैं फटाफट से। तो मैं मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ, फटाफट से यहाँ पर मैं वीपीएन लगा लेता हूँ फिर से सिंगापुर का ही।
तो यहाँ पर मैं जाता हूँ, सिंगापुर पे क्लिक करता हूँ एंड इस चीज़ को ध्यान से देख लेना ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए, ताकि आपकी फ़ोटोज़ भी लोड हो जाएं। जैसा कि मैं रिकमेंड पे गया था, फ़ोटोज़ नहीं आ रही थी ना, उस फोटो को कैसे डाउनलोड करना है वो भी आपको मैं बताऊँगा, ठीक है, ध्यान से देखना। यहाँ पर मैंने वीपीएन लगाया pubg ऑन की। काफ़ी बंदों का क्या होता है ना, इस लोडिंग स्क्रीन पे अटक जाता है, ये जो लोडिंग लिखा आ रहा है ना यहाँ पर, तो अगर आपको ये प्रॉब्लम भी आती है तो वीपीएन लगाओ। एक बार वीपीएन लगाने की जरूरत है, उसके बाद ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, वीपीएन डिलीट कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये नहीं है कि आपको वीपीएन लगा के ही खेलना पड़ेगा। अभी मैं सब कुछ करने के बाद आपको विदाउट वीपीएन ऑन करके दिखाऊंगा एंड पिंग दिखाऊंगा, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कि हाँ ये ट्रिक जो है या फिर जो मैं आपको बता रहा हूँ ये काम की चीज़ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इवेंट मेरे को शो हो रहे हैं आप सभी के सामने। यहाँ पर मैं जाता हूँ सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको वीपीएन लगा के ये चीज़ करनी है जो चीज़ मैं कर रहा हूँ, ठीक है। वीपीएन ऑन होना चाहिए आपका, ठीक है, बार बार बोल रहा हूँ वीपीएन लगा के ही करना है। यहाँ पर आपको लॉग आउट करना है। लॉग आउट करने के बाद यहाँ पर आपको एमबी चाहिए, कम से कम एक जीबी के आसपास चाहिए, एक हज़ार से डेढ़ हज़ार एम बी चाहिए आपको। मतलब यहाँ पर आपको रिपेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड सबसे नीचे आके यहाँ पर लास्ट सेकंड इंस्टॉलेशन वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कर देना ओके। इससे क्या होगा, आपका क्लाइंट रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। रिपेयर करने के बाद आपकी जो गेम है वो रीस्टार्ट होगी। तो यहाँ पर मैं गेम को रिस्टार्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो मेरी गेम है वो रीस्टार्ट हो चुकी है। मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट हो रहा है। तो यहाँ पर इसीलिए आपको एमबी की जरूरत है क्योंकि सारा कुछ दोबारा से डाउनलोड होगा। अपडेट का मतलब मैं ये बोल रहा हूँ, जो आपको इवेंट वगैरह शो नहीं होते ना, उनकी फ़ोटोज़ डाउनलोड नहीं हो पाती हैं इंडिया में, क्योंकि इंडिया में बैन है ना pubg. तो आप वीपीएन लगा के करोगे तो फटाफट से हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं वेट कर लेता हूँ, डाउनलोड कंप्लीट होने देता हूँ, जो भी रिसोर्सेज पैक वगैरह डाउनलोड होंगे छोटे मोटे बीस तीस चालीस पचास एम बी के। तो उसके बाद आपको मैं बताता हूँ क्या करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर रिसोर्सेज पैक डाउनलोड हो रहा है, जो प्रिपेयरिंग रिसोर्सेज है। तो ये वही फ़ोटोज़ वगैरह हैं जो इवेंट की फ़ोटोज़ वगैरह होती है ना, जितने भी इवेंट हैं आपके pubg के अंदर, वो सभी की फ़ोटोज़ वगैरह डाउनलोड हो रही हैं एंड इवेंट के अंदर की चीज़ें डाउनलोड हो रही हैं, ठीक है। तो इससे आपको सारी चीज़ें शो हो जाएंगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, डाउनलोड होने देता हूँ पहले, उसके बाद ही आपको समझ में आएगा। अभी भी मेरा वीपीएन कनेक्ट है, वीपीएन लगा के ही आपको सब कुछ करना है, ठीक है। उसके बाद वीपीएन डिलीट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सभी के सामने मैं वीपीएन डिलीट करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। उसके बाद पिंग भी दिखाऊंगा, तो वेट करो थोड़ा सा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब फटाफट से यहाँ पर मैं एक्सेप्ट करता हूँ एंड लॉगिन कर लेता हूँ ट्विटर से। तो यहाँ पर जो मेरी pubg है वो लोडिंग हो रही है, फटाफट से मैं लोडिंग होने देता हूँ एंड आपको मैं दिखाता हूँ इवेंट वगैरह शो हो रहे हैं। देख सकते हैं ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दो से तीन सेकंड के अंदर मैं pubg के अंदर पहुँच जाऊँगा। एंड आपके डिवाइस के ऊपर भी डिपेंड करता है कितना फास्ट है आपका डिवाइस, है ना। तो यहाँ पर लोडिंग हो चुकी है। अब मैं लॉबी में जाके आपको दिखाता हूँ एंड पिंग भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे इवेंट शो हो रहे हैं, ठीक है, सारे के सारे शो हो रहे हैं। अब मैं रिकमेंडेड पे जाके आपको दिखा देता हूँ फोटो शो हो रही है कि नहीं। पिच-, पह-, जब पहले मैंने दिखाया था तब नहीं शो हो रही थी, अभी देख सकते हैं सारी की सारी फ़ोटो शो हो रही हैं। और उसके बाद अब मैं आपको पिंग दिखा देता हूँ। पिंग देख सकते हैं तैंतीस की पिंग आ रही है। और उसके अलावा डाउनलोडिंग स्पीड देख सकते हैं एक हज़ार तक आ रही है, मतलब बिना वीपीएन के भी एक हज़ार तक अब आ रही है। पहले नहीं आ रही थी बट अब आ रही है, जब हमने वीपीएन लगा के रिसोर्सेज पैक, ये देखो तीन के बी पी एस हो गई फिर से। तो वीपीएन लगा के ही आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, तभी ज़्यादा स्पीड आएगी और फटाफट से आप रिसोर्सेज पैक वगैरह डाउनलोड कर पाओगे। एंड मैच खेलने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, देख सकते हैं सारे के सारे जो मैप वगैरह वो आप वीपीएन लगा के डाउनलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस वीडियो में इतना ही था, क्योंकि काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई हमें लॉगिन करने में प्रॉब्लम हो रही है, डाउनलोडिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है, काफ़ी बंदों का माइक ग्लिच है। तो इस तरीके से अगर आपका माइक ठीक होता है तो ठीक है, नहीं तो आपको यार अपना जो सिम है वो चेंज करना पड़ेगा इंडिया में। अगर आप बाहर से हो तो आपको तो प्रॉब्लम नहीं आएगी वॉइस की। एंड ये pubg के आर और pubg ग्लोबल दोनों के लिए ट्रिक, ठीक है, जो भी मैंने आपको वीपीएन ट्रिक बताई कैसे कैसे क्या क्या करना है सब कुछ, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आप आगे कुछ भी मेरे से चाहते हो कि मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ तो कमेंट करो फटाफट से, एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो करना चाहते हो तो। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।